Hello guys, welcome back to PC wale YouTube channel. And आज की वीडियो में हम nvidia ने जो प्राइस कम करा है उसके बारे में जो है बात करने वाले हैं। देखो, मैंने कुछ समय पहले ना एक वीडियो बनाई थी कि nvidia ने जो है वो दोबारा कर दिया। क्या कर दिया? टाई टैक्स जो है लगाया है अपने graphics card पे। और टाई टैक्स एक मीम है, अगर आपको नहीं पता ये क्या लिखा है टाइटल में तो ये एक मीम है, ठीक है। ये nvidia ने जो है अपनी graphics card जो उन्होंने नए रिलीज करे थे थर्टी सेवेंटी टी आई और थर्टी एटी टी आई, उन्होंने जो है वो कुछ ज़्यादा ही एक्सपेंसिव रिलीज करे थे। इंडिया में तो खास करके ज़्यादा ही एक्सपेंसिव रिलीज करे थे। और दोनों के नाम क्या है टी आई लगता है, लेकिन nvidia में जो काम करने वाले लोग हैं वो उसको टी आई की जगह पे उन्होंने गलती से उसको लाइव स्ट्रीम में टाई बोल दिया था कि थर्टी एट्टी टाई, तो इसलिए ये एक मीम जो है वहाँ से चालू हो गया कि टाई, ठीक है, टी आई की जगह उसको टाई, तो द टाई टैक्स मतलब टी आई पे टैक्स, तो उस टाइप की मैंने वीडियो बनाई थी। तो उसके ऊपर जो है वो हम लोगों ने काफ़ी डिस्कशन करा और आप लोगों ने काफ़ी चर्चाएं करी और यहाँ पे जो है वो काफ़ी अपने प्यारे प्यारे कमेंट छोड़े nvidia के ऊपर आप लोगों ने। लेकिन आज जो है आज जो है वो nvidia ने प्राइस कट कर दिया, आज या कल में रिसेंटली अपना थर्टी एटी टी आई और थर्टी सेवेंटी टी आई का आपको ये देखने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे देखो, सबसे पहली बात तो पहले देखते हैं thirty eighty T I. Thirty eighty Ti जो है वो एक लाख बाईस हज़ार का जो है वो nvidia ने लॉन्च करा था ना। एक लाख बाईस हज़ार का थर्टी एटी टी आई बहुत ही इंसेन प्राइसिंग थी। अगर तुम जनरली क्या होता है, nvidia क्या करता है कि जिन जो उनकी प्राइस यूएसए में है, मतलब कि बारह सौ डॉलर जो कि थर्टी एटी टी आई की ऑफिशियल एमएसआरपी है यूएसए के लिए, वो जो है उसको आप इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करो, मतलब बारह सौ यूएस डॉलर को इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करो, उसमें 18% जो हमारा जीएसटी लगता है वो ऐड करो और बन गई आपकी graphic card की प्राइसिंग इंडिया मार्केट के लिए। सिंपल, कोई खतरनाक मैथ्स नहीं, कुछ नहीं, सिंपल सा लॉजिक। और ये हमेशा से चलता हुआ आ रहा है, nvidia अच्छी प्राइसिंग रखता है, लेकिन यहाँ पे जो है वो nvidia ने बहुत ही ब्लंडर कर दिया था थर्टी एटी टी आई और थर्टी सेवेंटी टी आई में, ठीक है। बारह सौ डॉलर की प्राइसिंग में जो है उन्होंने पता नहीं कि दस पंद्रह हज़ार रुपये और एक्स्ट्रा ऐड करके जो है वो इंडिया में एक लाख बाईस हज़ार का लॉन्च कर दिया। लेकिन अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आप देखोगे ये तो थर्टी सेवेंटी टी आई है, थर्टी एटी टी आई देखो एक लाख सात हज़ार का हो चुका है। ये अभी की प्राइसिंग मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। आप लोगों के लिए मैं एक बार इसको रिफ्रेश भी कर देता हूँ। तो ये nvidia की साइट में है, ये हम नीचे पे गए स्क्रोल डाउन करके, बहुत नीचे जाना पड़ रहा है, एक लाख सात हज़ार का, ठीक है, एक लाख सात हज़ार का थर्टी एटी टी आई। और ये उस दिन की वीडियो है जब मैंने ये बनाई थी, ये थी दस जून की, ठीक है। जून जुलाई अगस्त, मतलब दो महीने हो चुके हैं और ये एक लाख बाईस हज़ार का कार्ड था, अब मिल रहा है कितने का, एक लाख सात हज़ार का, ठीक है। ये एम एस आर पी है। उसके बाद चलते हैं थर्टी सेवेंटी टी आई में, जिसमें कि आप ज़्यादा लोग इंटरेस्टेड होंगे। ये सिक्सटी वन थाउजेंड का रिलीज़ करा था, ठीक है, सिक्सटी वन थाउजेंड का, ठीक है। मतलब क्या nvidia को ऐसा मतलब दिमाग में आया था, मुझे नहीं पता कि nvidia को ऐसा क्या आया था। सिक्सटी वन थाउजेंड का जो इन्होंने ये रिलीज़ करा था, मैंने इसके ऊपर रोस्ट बनाई है, पूरी डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई है, ठीक है। तो ये इन्होंने थर्टी सेवेंटी टी आई इतने का रिलीज़ करा था और आप देख सकते हो कि मतलब थर्टी एट्टी सिक्सटी टू का मिल रहा है। मतलब इस वीडियो में देखो आप थर्टी एट्टी जो graphics card है वो सिक्सटी टू का मिल रहा है, ठीक है, और thirty seventy two, thirty seventy T I sixty one का मिल रहा है। तो बंदा कोई सिक्सटी वन का थर्टी सेवेंटी टी आई क्यों लेगा जब वो थर्टी एट्टी ले सकता है हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देके। तो ये एक बहुत ही मैं बोलूँगा एब्सर्ड प्राइसिंग जो है वो nvidia ने रखी थी, लेकिन अब जो है वो कम करके कर दिया है फिफ्टी थ्री थाउजेंड। अगेन इसको भी मैं रिफ्रेश करके आपको दिखा देता हूँ। आ, ये nvidia की साइट है और नीचे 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 बहुत नीचे बहुत नीचे बहुत नीचे कहीं कब्र में दफी हुई ये कीमत फिफ्टी थ्री थाउजेंड, ठीक है, और पहले कितनी थी, सिक्सटी वन करी हुई थी। तो आज से दो महीने पहले की ये बात है। तो देखो nvidia ने ऑफिशियली ये प्राइस कम कर दी है। अब देखो इससे पहले भी nvidia ने ये काम करा था, इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें nvidia ने जो है वो प्राइस जो है वो अपनी साइट पे जो है वो उल्टी सीधी लिख दी थी, बट अगेन उसमें जो है वो nvidia ने बोला था कि उनके कुछ प्राइसिंग का उनका कुछ हो गया था, उन्होंने गलती से वो सब कर दिया था, वो उन्होंने सब कुछ ठीक कर दिया, मैंने कम्युनिटी टैब में अपडेट भी करा था। लेकिन इस बार, इस बार भाई सारे graphics card सही हैं, लेकिन सिर्फ थर्टी सेवेंटी टी आई और थर्टी एटी टी आई में उन्होंने गलती कर दी हो, ऐसा नहीं हो सकता ना। और गलती उनको रियलाइज हो रही है दो महीने बाद, तो मैं इसको गलती तो नहीं बोलूँगा कि ये गलती थी कि nvidia ने जो है वो गलती से थर्टी सेवेंटी टी आई की प्राइस और थर्टी एटी टी आई की प्राइस जो है वो गलती से अपनी वेबसाइट पे ज़्यादा लिख दी, क्योंकि दो महीने लग गए इस गलती को रियलाइज़ करने में, क्योंकि वो जो पिछली बार गलती हुई थी वो तुरंत रियलाइज हो गई थी, लेकिन ये दो महीने लगा दिए। तो मैं बोलूँगा ये nvidia को जो है वो धीरे धीरे शायद होश आया या फिर कुछ उन्होंने कट डाउन करा, जो भी करा, but it's a great move, it's a good move from Nvidia. अब देखो इसमें क्या चीज़ है, आपको कुछ ज़्यादा कट डाउन देखने को नहीं मिलने वाला, बट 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 यहाँ पे कुछ रिटेलर्स हैं जैसे आरपी टेक या कुछ जो कि फाउंडर एडिशन बेचते हैं, ठीक है। ये जो फाउंडर एडिशन कार्ड जिसकी तुम्हें फोटो दिख रही है ना, ये कहाँ चला गया, ये जो तुम्हें स्क्रीन पे दिख रहा है, ये जो, ये जो कार्ड है, ठीक है, आ, पता नहीं फोटो क्यों नहीं लोड हो रही है, ठीक है, बट यहाँ पे कहीं पे होगी, ये रहा फाउंडर एडिशन, ठीक है। ये इनका जो फाउंडर एडिशन कार्ड है, ये आरपी टेक जैसे कुछ रिटेलर्स हैं जो बेचते हैं, वो आपको ज़रूर जो है वो सिक्सटी टू थाउजेंड में, जितने में भी ये थर्टी एटी जो है वो लॉन्च हुआ है, वो आपको सिक्सटी टू थाउजेंड में या फिर थर्टी सेवेंटी टी आई या थर्टी एटी टी आई जो एक लाख सात हज़ार का है, इतने में आपको दे देंगे। वो जो है वो जनरली इसी प्राइस के आसपास जो है वो देते हैं। और फाउंडर एडिशन की प्राइस ये है, ये आपको ओवर प्राइस नहीं बेच सकते या फिर ओवर प्राइस नहीं बेचेंगे। आपको जो मार्केट में थर्ड पार्टी कार्ड मिलेंगे वो आपको ओवर प्राइस मिल जाएंगे, लेकिन अगर आप फाउंडर एडिशन, लेकिन आपको फाउंडर एडिशन के लिए लाइन लगानी पड़ेगी। आरपी टेक वारपी टेक से आप जाओगे तो पहले आपको ईमेल से उनको वो करना पड़ेगा, अपनी जो भी उनका वेटिंग लिस्ट है उसमें आप ऐड हो गए, फिर वो आपको सामने से ईमेल करेंगे कि हाँ हमारे पास स्टॉक आ गया, फिर जाके आपको कहीं से वो कार्ड मिलेगा, मिलेगा या नहीं मिलेगा, आपसे पहले पता नहीं कितने हज़ारों लोगों ने लाइन लगा रखी होगी कार्ड के लिए, तो पहले उनको मिलेगा। तो उस टाइप से उनका कुछ चलता है। मैंने कभी ऑर्डर नहीं करा आरपी टेक से फाउंडर एडिशन, होता तो मैं दिखाता तुमको वीडियो बना के, बट जो भी है it's a great move from Nvidia. मैं बोलूँगा कि amd को कुछ सीखना चाहिए इससे, because AMD ने ना केवल अपने graphics card बल्कि AMD ने अपना जो फिफ्टी सिक्स हंड्रेड जी ए पी यू है वो भी जो है वो इंडिया में जब रिलीज़ करा है वो ओवर प्राइस रिलीज़ करा है। मुझे नहीं पता AMD जो है वो ना क्या मतलब, मुझे यार तुम मतलब क्या ईस्ट इंडिया कंपनी से आए हो, मतलब AMD के तुम्हें फंडिंग मिली है वहाँ से जो तुम मतलब कि इंडिया इंडियंस को लूट रहे हो। मतलब AMD के graphics card आप ले लो, AMD के CPUs आप ले लो, स्पेशली 5600G 5700G जो आए इंडिया में ओवर प्राइज्ड हैं, ठीक है। जो तुम्हारा सिक्सटी नाइन हंड्रेड एक्स टी है वो एम एस आर पी से पंद्रह हज़ार रुपये एक्स्ट्रा एक्सपेंसिव है, लाइक एम एस आर पी से फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ एक्सपेंसिव। पंद्रह हज़ार के अंदर एक अच्छा खासा MOTHERBOARD आ जाता है, ठीक है। पंद्रह हज़ार के अंदर क्या ओ इलेवन डायनेमिक का एक्सेल या फिर normal O eleven dynamic with fans जो है वो आराम से आ जाएगी, ठीक है। मतलब पंद्रह हज़ार रुपये कितना एब्सर्ड अमाउंट है। सिक्सटी एट हंड्रेड जो एक्स टी है वो भी मेरे ख्याल से तुम्हारा around eight to ten thousand rupees extra expensive है। सिक्सटी सिक्स हंड्रेड एक्स टी आया है वो एम एस आर पी से ऊपर एक्सपेंसिव है। मुझे नहीं पता AMD की मतलब क्या ऐसी इनके दिमाग में फ्री है, मतलब प्रोडक्ट तुम्हारे अच्छे हैं बट तुम इंडिया में ही क्यों ओवर प्राइस लॉन्च कर रहे हो, लाइक वाई? लाइक nvidia से ज़्यादा एक्सपेंसिव है एम एस आर पी। ये मैं इन्फ्लेटेड प्राइस नहीं बता रहा हूँ कि जो तुम्हें रिटेलर या डिस्ट्रीब्यूटर्स एक्सपेंसिव करके बेच रहे हो, नहीं, ये मैं AMD की ऑफिशियल एम एस आर पी बता रहा हूँ। तो पता नहीं AMD को क्या चाहिए और कितना चाहिए, ठीक है, लगता है ज़्यादा ही पैसे कमाने हैं उनको। बट nvidia, nvidia की तरफ से दो महीने बाद सही देर आए दुरुस्त आए, देर से होश आया, बट एटलीस्ट थोड़ी प्राइसिंग इन लोगों ने ठीक करी। बाकी ठीक है nvidia। बाकी देखो graphics card के प्राइसिंग के डाउन होने अप होने, वो तो भैया क्रिप्टो जो है वो फिर से बूम होना चालू हो गया है। जिन लोगों को लगता है कि एल एच आर की वजह से जो है वो आप लोग की जो है वो graphic card सस्ते मिलेंगे, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला, बिकॉज एल एच आर सिर्फ इथीरियम को रोकता है, मतलब माइन करने से, बाकी करेंसीज आप आराम से उसमें माइन कर सकते हो। तो एल एच आर के भरोसे मत बैठे रहो। graphic card की प्राइसिंग जो है वो फिर से जो थोड़ी बहुत लो आनी चालू हुई थी वो फिर से जो है वो ऊपर जानी चालू हो गई है, बिकॉज क्रिप्टो फिर से ऊपर को जाना चालू हो चुका है। अब क्रिप्टो मार्केट मेरे हाथ में तो है नहीं जो कि मैं उंगली करूंगा क्रिप्टो ऊपर जाएगा, मैं उंगली करूंगा नीचे जाएगा। क्रिप्टो ऊपर चला गया तो अब graphic card जो नीचे हो रहे थे वो भी अब graphic card फिर से एक्सपेंसिव होंगे। तो उस माहौल में nvidia ने थोड़ा बहुत सस्ता करा है, so it's a good move, it's a good move. Nvidia हमेशा से उन ब्रांड्स में से रहा है जो कि बंदों से ना पैसा निचोड़ना जानता है, चाहे उंगली टेढ़ी करके घी निकालना पड़े पर निकालो, बंदों से पैसा निचोड़ो, nvidia उन कंपनीज में से है। बट स्टिल ऐसी कंपनी होने के बाद भी nvidia अगर प्राइस डाउन कर रहा है और AMD जो है वो अंडरडॉग जो कि हुआ करता था एक समय पर अंडरडॉग, और अब अंडरडॉग नहीं रहा, बट स्टिल AMD वो कॉम्पिटिटिव कंपनी है। AMD वो है जो कि ऑल्टरनेटिव है अभी भी स्टिल, मैं तो यही बोलूँगा AMD ऑल्टरनेटिव है। CPU मार्केट में फिर भी नहीं है, बट GPU मार्केट में तो, बट AMD ऐसे काम कर रहा है तो यार कौन AMD रिकमेंड करेगा ना। AMD से मैं और मेरे सब्सक्राइबर्स की रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अपनी प्राइसिंग ठीक करो और कुछ स्टॉक्स लेके आओ ढंग के, ताकि हम लोग बाय कर पाएँ। बाकी उम्मीद है तुमको वीडियो पसंद आई होगी, क्विक अपडेट। बाकी आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद, बाय, टेक केयर गाइस।